नमस्कार दोस्तों, मैं आपका भाई रिंकू पहलवान आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, मैं जो वीडियो बनाता हूँ, मेरा वीडियो बनाने का मेन मकसद ये होता है कि अगर मैं अपने समाज में अपने शब्दों के द्वारा कुछ लोगों को अच्छी बातें बता सकूँ, उन तक अगर मैं कुछ ऐसी बातें बताऊँ जिनसे कि हमारे समाज और हमारे देश में कुछ बदलाव हो सके, तो ये बहुत ही नेक कार्य है और मैं इस नेक कार्य को अपने दिल से करता हूँ। और जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ उसमें मैं यही चाहता हूँ कि एक अच्छा संदेश आप लोगों तक पहुँचे। आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो अपने देश के बारे में बना रहा हूँ। 21 तारीख को बंगाल में एक हिंसा हुई जिसमें करीब आठ लोग जो हैं वो जिंदा जला दिए गए। हुआ ये था कि वहाँ पर गांव के एक सरपंच या मुखिया कह सकते हैं आप, उनको बॉम्ब से उड़ा दिया गया। इसका बदला लेने के लिए तृणमूल कांग्रेस टीएमसी जो है, तृणमूल कांग्रेस जो है, उसके कार्यकर्ताओं ने कुछ घरों में आग लगा दी, जिसमें छह महिलाएं और दो बच्चे जो हैं वो जिंदा जला दिए गए। मैं ये कहता हूं कि इंसानियत नाम की चीज़ तो बची ही नहीं है। ऊपर से आप एक ऐसी सरकार चुनते हैं अपने बहुमूल्य वोट से जो आपको सुरक्षा ही प्रदान नहीं कर सकती, तो आप ये जो हिंसा हुई है इसके लिए खुद स्वयं जिम्मेवार हैं। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार से पहले गुंडा राज था, सभी को पता है, पूरे देश को पता है। वहाँ पर कभी भी किसी की हत्या कर दी जाती थी, वहाँ पर आ, माफियाओं का राज था। लेकिन आज की सिचुएशन एकदम बदल चुकी है, लोग वहाँ पे सुरक्षित महसूस करते हैं, तो उधर का सिस्टम बहुत ही बढ़िया है। जब से ममता बनर्जी राज कर रही हैं तब से आपको थोड़े छः महीने में या चार महीने में या एक साल में आपको कितने ही केस सुनने को मिलते हैं कि वहाँ पे उसको जिंदा जला दिया गया, वहाँ पर बीजेपी कार्यकर्ता की हत्या कर दी गई। इस बार तो जो लड़ाई हुई है वो आपस में दोनों वर्ग ही मुस्लिम थे, तो ये भी नहीं कहा जा सकता कि हिंदू मुसलमान की लड़ाई हुई थी। ना तो वहाँ पर मुस्लिम सुरक्षित है, ना वहाँ हिंदू सुरक्षित है। तो ऐसी सरकार चुनने का क्या फ़ायदा। अब आते हैं मेन मुद्दे की बात पर। कुछ दिन पहले पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बन गई। लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिए। कारण इसका, वहां पर लालच दिया गया लोगों को, महिलाओं को हजार हजार रुपए करके उनके अकाउंट में हर महीने डाले जाएंगे। सबसे बड़ा लालच ये।
किसानों के कर्ज माफ़ कर दिए जाएंगे, फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री चिकित्सा, और लोगों ने लालच में आकर श्रीमान केजरीवाल को वहाँ सरकार बनाने के लिए अवसर दिया। अगर हम सोचें, इसके ऊपर विचार करें, तीन लाख करोड़ का कर्जा पंजाब सरकार के ऊपर पहले ही था। जो इससे पहले सरकार थी वो पंजाब के ऊपर तीन लाख करोड़ का कर्जा छोड़ के गई है। हजार रुपए के हिसाब से वहां पर एक करोड़ महिलाएं रहती है, यानी कि मोटा मोटा एक हजार करोड़ का हर महीने का खर्चा बेवजह का सरकार के ऊपर आ गया, जिसमें हर वर्ग की महिलाएं हैं, अमीर भी हैं, गरीब भी हैं, मध्यम वर्ग की भी हैं। लेकिन भाई साहब ने अपने लालच के लिए, अपनी सत्ता में आने आने के लालच के लिए लोगों को ऐसा लालच दे दिया कि वो सत्ता में आ गए। अभी वो शोर मचा रहे हैं दिल्ली में कि एमसीडी के जो इलेक्शंस है वो करा लो, अगर इसमें बीजेपी जीत जाती है एमसीडी के इलेक्शंस में तो हम राजनीति छोड़ देंगे। केजरीवाल साहब, आपने बीजेपी को चैलेंज किया है कि अगर एमसीडी के इलेक्शंस करा ले बीजेपी तो वो राजनीति छोड़ देंगे। मैं आपको कहता हूं, मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप फ्री बिजली फ्री पानी बंद कर दो, आप वहां पे काउंसलर भी नहीं बन सकते दिल्ली में। ये जो आप लोगों को लालच दे रहे हो ना, लोग तो मूर्ख बन चुके हैं, तो मैं उनको ये नहीं कहूंगा आप मूर्ख बना रहे हो, वो तो बन चुके हैं ऑलरेडी। लेकिन आप देश के लिए कब्र खोद रहे हो, आने वाली जनरेशन जो है उसको निकम्मा बना रहे हो। और एक बात बताता हूं आप लोगों को, केजरीवाल साहब का टारगेट अब ये है, हिमाचल में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में यहां पर इलेक्शन होने वाले हैं और इन्होंने अपनी फील्डिंग स्टार्ट कर दी है। ये सब राज्यों में अब ये गंद फैलाना स्टार्ट कर रहे हैं, फ्री बिजली फ्री पानी वाला, फ्री के पैसे देने। एक समय ऐसा आएगा कि कुछ राज्यों में जब इनकी सरकार बन जाएगी तो ये महाशय जो पिछले लोकसभा चुनाव में ममता बनर्जी के पास पहुँच गए थे, इन्हीं लोगों के समर्थन से प्रधानमंत्री बनने की सोचेंगे और बन भी सकते हैं, क्योंकि हम और आप जैसे जो कच्चे लालच के लोग हैं ना, जो कुछ चंद रुपयों के लिए अपना ईमान बेच देते हैं, वो इनको प्रधानमंत्री बनाएँगे और ये दूसरी कांग्रेस बनेगी। जो कांग्रेस ने किया था वो आप इतने सालों से देखते आ रहे हो। उन्नीस सौ चौरासी के दंगे सिखों के साथ में कांग्रेस के राज में हुए थे। 1990 में जो हुआ कश्मीर के अंदर, वो आप द कश्मीर फाइल्स में देख ही चुके हो। आप सुरक्षित नहीं हैं अगर आप ये जो कच्चा लालच कर रहे हैं इसके चक्कर में। अगर आप केजरीवाल जैसे आदमी को देश का प्रधानमंत्री बना दोगे तो आपकी आने वाली जनरेशन्स रोएँगी। जिन तीन जज कर्नाटका में हिजाब के खिलाफ जिन्होंने आदेश पारित करे थे कि हिजाब पहनना अनिवार्य नहीं है, स्कूल के अंदर अलाउ नहीं किया जाएगा, उनको वाई सिक्योरिटी दी गई है हमारे देश के अंदर। इसका कारण क्या है? जब एक जज ही हमारे देश में सुरक्षित नहीं है तो हम और आप कब सुरक्षित रहेंगे? जो आदमी लोकसभा चुनाव में दिल्ली से उठकर बंगाल में रैली करने पहुँच गया बीजेपी के खिलाफ, मोदी और अमित शाह के खिलाफ, वो आदमी से आप क्या गारंटी लेते हो अपनी सुरक्षा की, जिसने दिल्ली में दंगे करवाए थे? याद है ना आपको? भूले नहीं होंगे आप लोग दिल्ली के दंगे। और एक खास समुदाय के लोग जो हैं ये उनके बड़े चहेते हैं। तो जो काम कांग्रेस कर रही थी वही काम ये कर रहे हैं श्रीमान केजरीवाल जी, वही काम कर रहे हैं। अपने कच्चे लालच के लिए, अपने वोट का कीमत समझकर, अपनी ज़िंदगी की सुरक्षा को सोचकर वोट करें। मैं एक बात ज़रूर कह देता हूँ, अगर आपका धर्म बचेगा तो आप बचेंगे, अगर आपको ओवरटेक कर लिया गया कोई नहीं बचा सकता आपको। दिन दहाड़े आपके कत्ल होंगे, जो अभी भी हो रहा है, मैं कोई अलग बात नहीं बता रहा हूँ। और इसके लिए आपका जो कच्चा लालच है ना, वो आपकी आने वाली जनरेशन्स जो होंगी उनके आंसुओं का कारण बनेगा। संभल जाओ, सुधर जाओ। केजरीवाल जी वो आस्तीन के सांप हैं इनका जो मेंटल लेवल है ना, बहुत हाई है। कुछ ही लोग समझते हैं, बाकियों को तो इन्होंने नशे में डुबा रखा है फ्री के में। और दो चार हज़ार रुपये महीने के बनाने से, बचाने से कोई बैंक बैलेंस नहीं बन जाएगा आपका। वो उन्होंने अपने जो दामाद हैं, जो उनकी बेटी से शादी करने वाले हैं, उनको उठा के राज्यसभा में बैठा दिया है। परिवार, परिवारवाद की तो शुरुआत हो चुकी है ऑलरेडी। वो ये कहते हैं उनसे सही कोई नहीं है, वो ही एक देश में ईमानदार हैं, वो भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं, बाकी तो सब बेकार हैं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि सबसे पहले, सबसे पहले हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान के बाद हिंदुत्व। हमारा धर्म रहेगा, क्योंकि हम यहाँ मेजॉरिटी में हैं हिंदू। अगर हमारा धर्म रहेगा तो हमारा हिंदुस्तान रहेगा, जब हमारा धर्म ही नहीं रहेगा तो क्या रहेगा? कुछ भी नहीं रहेगा। इस बारे में सोचना दोस्तों। मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूँ ताकि मैं आप तक कुछ जागरूकता जो है वो पहुँचा सकूँ। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।